तो आपको बता दें कि देश में गेहूँ की बढ़ती कीमत को देखते हुए सरकार ने इसके निर्यात पर रोक लगा दी है। गेहूँ को प्रतिबंधित श्रेणी में रखा गया है। एक नोटिफिकेशन में सरकार ने कहा कि देश की खाद्य सुरक्षा के मद्देनजर यह कदम उठाया गया है और साथ ही पड़ोसी देशों और गरीब देशों को सपोर्ट करने के लिए भी ऐसा करना जरूरी था। हालाँकि जरूरतमंद देशों को गेहूँ का निर्यात जारी रहेगा। रूस और यूक्रेन के बीच चल रही लड़ाई के कारण पूरी दुनिया में गेहूँ की कीमत में काफी तेजी आई है। भारत में भी गेहूँ की कीमत तेजी से बढ़ी है। कई प्रमुख राज्यों में सरकारी खरीद की प्रक्रिया काफी सुस्त चल रही है और लक्ष्य से काफी कम गेहूँ की खरीदारी हुई है। इसकी वजह है कि किसानों को MSP से ज्यादा कीमत बाजार में मिल रही है। साथ ही इस बार पैदावार में भी कमी की आशंका जताई जा रही है। वहीं विदेश व्यापार महानिदेशालय ने एक नोटिफिकेशन में कहा है कि कई कारणों से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गेहूँ की कीमत में अचानक तेजी आई है। इस कारण भारत के साथ-साथ पड़ोसी देशों और कई अन्य देशों की खाद्य सुरक्षा के लिए खतरा पैदा हो गया है। इस कारण सरकार को गेहूँ का निर्यात रोकना पड़ रहा है। गेहूँ को फ्री कैटेगरी से प्रतिबंधित कैटेगरी में डाल दिया गया है। रूस और यूक्रेन के बीच चल रही लड़ाई से गेहूँ की अंतर्राष्ट्रीय कीमत में करीब 40% की तेजी भी आई है। इससे भारत से इसका निर्यात बढ़ गया। मांग बढ़ने से स्थानीय स्तर पर गेहूँ और आटे की कीमत में भी भारी तेजी आई है। वहीं ट्रेडर्स के मुताबिक इस साल देश में गेहूँ का उत्पादन साढ़े नौ करोड़ टन रहने का अनुमान है, जबकि सरकार ने इसे साढ़े दस करोड़ टन रहने का अनुमान जताया था। इससे सप्लाई टाइट है और कीमतों में तेजी आ रही है। कांडला पोर्ट में गेहूँ की कीमत पच्चीस सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल चल रही है। सरकार के निर्यात रोकने की आशंका से निर्यातकों ने तेजी से शिपमेंट भेजना शुरू कर दिया था। गेहूँ की खरीद के लिए MSP दो हजार पंद्रह रुपए प्रति क्विंटल तय की गई है। देश में गेहूँ और आटे की खुदरा महँगाई अप्रैल में बढ़कर नौ दशमलव पांच नौ फीसदी पर पहुँच गई, जो कि मार्च में सात दशमलव सात सात परसेंट थी। इस साल गेहूँ की सरकारी खरीद में करीब पचपन फीसदी की गिरावट भी आई, क्योंकि खुले बाजार में गेहूँ की कीमत MSP से कहीं ज्यादा मिल रही है किसानों को। वहीं रूस यूक्रेन युद्ध के कारण ब्लैक सी इलाके से गेहूँ का निर्यात प्रभावित हुआ है। दुनिया में गेहूँ का एक चौथाई ट्रेड वहीं से ही होता है। भारत इस कमी को पूरा कर रहा है और यही वजह है कि देश से गेहूँ का निर्यात बढ़ा है और इसी गेहूँ के निर्यात को बढ़ता देख सरकार ने इसको नियंत्रित करने के लिए, कीमतों को काबू में करने के लिए और कहीं भारत में जो खाद्य सुरक्षा है वो कहीं खतरे में ना पड़ जाए, इस इन सब के मद्देनजर, इन सभी फैक्टर्स को देखते हुए सरकार ने गेहूँ के निर्यात पर रोक लगा दी है।